Hello friends, welcome back to my channel Total Physical Education. BPEd CET के अंतर्गत 50 नंबर के कंप्यूटर स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जो सिलेबस है वह सिलेबस तीन पार्ट में डिवाइड है। उसमें से पहला पार्ट है General Knowledge, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। पहला पार्ट है General Knowledge, जिसके संबंधित कुल मिलाकर 15 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। दूसरा पार्ट है मेंटल एबिलिटी, जिससे संबंधित कुल मिलाकर 15 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और तीसरा पार्ट है teacher aptitude and sports related knowledge, इससे संबंधित कुल मिलाकर 20 क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। ऐसे कुल मिलाकर fifteen, 50 questions computer screening test के लिए रहने वाले। तो दोस्तों, आज के video में हम General Knowledge से संबंधित जो क्वेश्चंस पूछे जाने वाले उससे संबंधित जानकारी, उससे संबंधित क्वेश्चंस आज के video में हम देखने वाले। तो दोस्तों, General Knowledge अर्थात G.K इस टॉपिक के अंतर्गत कुल मिलाकर 5 सब टॉपिक्स है। इन पांचों सब टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस मैं अलग-अलग video में आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। इन पांचों सब टॉपिक से रिलेटेड जो video है वो 4 पार्ट में आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। आज के पहले पार्ट में मैं केवल जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस घटक से संबंधित क्वेश्चन एंड आंसर्स आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ। तो दोस्तों, बने रहिए मेरे video के साथ अंत तक, जानकारी लेते हैं General Knowledge से संबंधित। सबसे पहला टॉपिक है general science and technology related MCQ। Bharat के मिशन चंद्रयान 2 के लैंडर का नाम क्या था? काफ़ी चर्चा में था ये मिशन। ऑप्शन कुछ इस प्रकार से: विक्रम, शौर्य, वीर, सक्षम। तो दोस्तों, मिशन चंद्रयान 2 के लैंडर का नाम ऑप्शन ए विक्रम था। याद रखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा देश 5G इंटरनेट लॉन्च करने वाला पहला देश बन गया है? ऑप्शन है भारत, जापान, संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, साउथ कोरिया। तो दोस्तों, ये चारों ऑप्शन में पहला ऑप्शन तो कट ही गया, भारत, क्योंकि भारत में बड़ी मुश्किल से 4G चल रहा है, वो भी जहाँ पर नेटवर्क रहेगा तो वहाँ पे 4G चलता है, नहीं तो 5G तो बहुत दूर की बात है, इसलिए एक ऑप्शन कट गया। रहे तीन ऑप्शन, तीन ऑप्शन में से कोई भी एक आंसर हो सकता है। तो दोस्तों, ये जो चार ऑप्शन दिए रहते हैं इसमें से कुछ कुछ ऑप्शंस ऐसे होते हैं कि जिसका संबंध बिल्कुल नहीं होता, तो वो ऑप्शन आपको पहले ही कट कर देना है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा देश जो 5G इंटरनेट लॉन्च करने वाला पहला देश बन गया, उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी साउथ कोरिया। याद रखिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किसने पेनिसिलिन की खोज की थी? साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। ऑप्शन है Charles Goodyear, Michael Faraday, Alexander Fleming, Williams Harvey. इसका सही ऑप्शन है option number C Alexander Fleming.
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था? टेक्नोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन है। ऑप्शन है इसके परम, आदित्य, अनुपम आद्या, सागा 220। अधिकतर लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर पता है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए परम। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है, इसरो का सही फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन है Indian Space Research Organisation, option B Indian Scientific Research Organisation, C Indian Sports Research Organisation, D Indian Speech Research Organisation. काफ़ी लोगों को इसका आंसर पता है। इसरो का सही फुल फॉर्म, इसका आंसर है option number A Indian Space Research Organisation. Next question है, यूएसबी का फुल फॉर्म क्या है? टेक्नोलॉजी से संबंधित क्वेश्चन है। Option A universal serial bus, option B universal security block, C united service block, D ultra serial block. हमेशा पेन ड्राइव हम यूज़ करते हैं, इससे संबंधित ये क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर है option number A universal serial bus. Important question है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्नलिखित में से प्रोग्रामिंग भाषा नहीं है। नीचे दिए गए ऑप्शन है, उसमें से प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो नहीं है उस ऑप्शन को हमको चॉइस करना है। ऑप्शन है पाइथन, एसक्यूएल, जावा और लास्ट है फ्रोयो। इसका सही आंसर है option number D Froyo. Froyo यह प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट, भारत का सबसे पहला उपग्रह कौन सा है? ऑप्शन है आर्यभट्ट, विक्रमादित्य, सूरज, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, काफ़ी लोगों को इसका आंसर पता है। भारत का सबसे पहला उपग्रह, इसका सही आंसर है option number A Aryabhata. Important question है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या है? दोस्तों, यह क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। नेट की एग्ज़ाम में, सेट की एग्ज़ाम में और बहुत सारी कॉम्पिटिटिव की एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसकी पूछने की संभावना ज़्यादा है। इसलिए एच टी एम एल का सही फुल फॉर्म, इसके ऑप्शंस दिए हैं यहाँ पे। पहला ऑप्शन है higher text making language, second option है hyper text markup language, third है हाइपर टेक्स्ट मेकिंग लिंक्स और लास्ट ऑप्शन है हाइपर टेक्स्ट मिक्सर लिंक्स। तो इसका सही ऑप्शन है Option number B, hyper text markup language. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? दोस्तों कुछ कुछ क्वेश्चंस काफ़ी बार पढ़ने में आ चुके हैं, इसके पहले भी हमने इस प्रकार के क्वेश्चंस रीड कर चुके हैं, इसके आंसर भी हमको पता रहते, लेकिन एग्जाम के समय हम कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत ऑप्शन चॉइस करते, तो हमको इसका रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? इसके ऑप्शंस है Michael Faraday, Bill Gates, Charles Babbage और ग्राहम बेल। तो दोस्तों इसका सही आंसर है option number C, Charles Babbage. Charles Babbage इन्होंने कंप्यूटर का आविष्कार किया था। तो इस प्रकार से जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित 10 क्वेश्चंस हमने देखे हैं। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण सूचना आप लोगों के लिए ये है, video के दौरान बताए गए जितने भी क्वेश्चंस हैं या फिर फ्यूचर में जितने भी क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, वे क्वेश्चंस एग्जाम में आ भी सकते हैं या फिर नहीं भी, लेकिन हमारा सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य ये है कि एग्ज़ाम पैटर्न किस प्रकार से होता है ये पता करना। एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएंगे इसकी तो गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन आपका एग्ज़ाम पैटर्न इसी प्रकार से रहने वाला है, आपके क्वेश्चन का पैटर्न इसी प्रकार से रहने वाला है। जीके का General Knowledge से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वे सभी क्वेश्चंस इस पैटर्न में आने वाले हैं। तो इस प्रकार से जीके के अंतर्गत जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पहला पार्ट इस video में मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरा अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और हो सके तो इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगले video में दूसरे पार्ट के साथ, तब तक के लिए अलविदा।